कि नाजरीन आदाप आज हमारे मेहमान हैं सत्यपाल अनंद जो बहुत उंदा शायर हैं बहुत उंदा पहानिकार हैं और बहुत अच्छे नकाद भी अभी हाल ही में कि एक किताब कथा चार्जन्मू की आई है जो काफी मक्मूल हुई हिंदोस्पाल पाकिस्तान में और सत्यपाल अनंद इन तमाम हमालों से जाने ही जाते हैं साथ-साथ घजल मुखालिफ शख्स के तोर पर भी सत्यपाल अनंद को जाना जाता है और घजल की वो मुखालिफत क क्यों करते हैं हाला कि ये बहुत पुरानी एक भहस है कि गजल की मुखालिफत बहुत सारे लोगों ने की लेकर उसके बावजूद गजल आज वैसे ही लिखी जा रही है हम इनसे कुछ जानने की कोशिश करेंगे आज कल ये अमेरिका में मुकीम हैं इंदोस्तान तश्रीफ स्वयगां वभी है इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि आफिर क्यावज़ है के घजल में इजहार इस तरह रहा अपनी चीजों का अपने जबाद का इसासत का नहीं हो पाता है जैसे नज्व में हो पाता है या कहानी के हवाले से कि ये चार जनम जो है जनम में इन्हों ने चार जनम कैसे जिए इन तमाम हवालों से आज हम सतेपाला नम जी से गुफ्तबू करेंगे सतेपाल जी आपका खीर मद्दम है हिंदुस्तान में आप यहां तश्रीफ लाए हैं शुक्रिया आपका मुल्क है लेकिन सेंटालिस से पहले गालिबन फिर सेंटालिस के बाद का एक दोर है आपका फिर उसके बाद का एक दोर है फिर उसके बाद आप हिंदुस्तान से बाहर चले जाते हैं जी हिजरत का वो दर्द जो सेंटालिस ने लोगों को दिया और फिर वो हिजरत जो हिंदुस्तान से आपको बेहाद अख्र जबान बुरी जाती थी वहाँ ये गाओं कोट सारंग जिला चकवाल पंजाब में था उस वक्त इसका जिला कैमबल पूर था जिसका आज कल का नाम अट्टक है पांचवी जमाद तक मैं मौलवी की जहरे निगरानी प्राइमी स्कूल में पढ़ा और वो मुझे मौला बाख शाय तक याद है मेरी किताब में उसका जिक्र है जो डंडा था और वो मेज पर पड़ा रहता था और मैं अकसर सोचता था कि इस डंडे की दो आँखे है यहर उस लड़के को घूर रहा है जो शरारत कर रहा है और यह उस्ताद जी को मौलवी जी को उनका नाम भी याद है मौलवी रुस्तमरी खान मुस्लमान राजपूत थे बता देता है कि फलान लड़के ने शरारत की लेकिन भार कैफ मैं उस वक्त भी पंजाबी में जो मेरी माधरी जबान थी यनि मां के दूड की शीरीनी के साथ मेरे हर्क से नीचे उतरी थी उसमें बैत बाजी किया करता था और मुझे वो पहला बैत जिंदी की कब अब तक याद है जो मैंने कहा था कि मेरी मां ने मुझे बढ़ही से एक नया गली रिंडा बनवा कर दिया था और वो दूनों मेरे हाथ में था और मैं गली में बाहर जाकर खेलने के लिए बेताब था कि नया है और बाहर दो लड़के जो है उमर में मुझेज कुछ बड़े थे वो इंतजार कर रहे थे कि कब ये बाहर आए और कब हम से चीन का रफू चकर हो जाए वो चीन का रफू चकर हो जाए उनके नाम भी अजीब से थे एक बेहद काला बेहंगम सा था उसका नाम कालू था और एक के मुव पर हाथों पर बरस के दाख थे उसका नाम क्या था डबा डबा का पतर जिसके डब के हो तो दो तीन बार मैंने देखा के मैंने का ये छुटकर इंतजार कर रहा है तो मैंने ब्ली डिल्ला फैंका और अपनी बड़ी बैंड से कहा जो बैत कहती थी कित्थे मन्या डड़ या रबा अंदर कालू बार डबा कहा जाओं ओ मेरे अल्लाह जो इतना कहार है ख़दा की एक अल्लाह की एक सिफाती नाम है उसका कहार जबार के अंदर कालू बार डबार अब मैं इसको जब बैत को और से देखता हूँ तो इसमें उस वक्त की जनी च्छे साल साथ च्छे साल की उमर में संस्कृत नाट शास्तर के वो सारे लवाजम दिखाई देते हैं जगा का किरदारों का मौजू का और फिर कहने वाले का चारों चीजें कित थे कहां जाओं जाओं ओ अल्लाह बाहर कालू अंदर डबा है उस्था पाल जी गोया आप ने जो शायरी की अब्तदा की पंजाबी से की जो आपकी मादरी जबान है जाहिए है उसमें लेकिन प्राइस्था इसलाप उर्दू की तरफ आ गए इसलिए कि उर्दू ही समझी जाती थी पंजाबी ना सिर्फ जबान के तौर पर नापैद थी यानि तहरीरी जबान के तौर पर नापैद थी लग बग गुर मुकी तो थी नहीं उस इसलाके में क्योंकि ये अलाका बगारबाद आलाके के बिलकुर साथ लगता था जिला आट तक जो है और उसके बाद जब मैं नौशहरा पहुँचा पांचवी जमाहत के बाद जिला पिशावर में आट वी तक मैं वहां पढ़ा तो अर्दू से शख पैदा हुआ और साथ में आठ वी तक पहुचते पहुचते अर्दू में शेर कहने लगा वही रवायती गजल जो उसको कही जाती थी उसी में शेर कहने लगा और रोजाना अखबारों में जो पिशावर से चपते थे सरहदी, समाचार इस किसम के उमें चपने भी लगा तो एक चाट सी लग गई, चाशनी सी मैसूस हुई जैसे किसी को जबान, किसी को किसी चीज का जाइका उसकी जबान को रासा आ गया तो आपको नहीं लगा कि जैसे हमारे बहुत एहम जो शायर है मुनियर न्याजी हूँ, उसमें हमाददीन पास्मी हूँ, मन्चायाद हूँ जो अफसाने लिखते हैं, ये सब लोग उर्दू के साथ साथ पंजाबी में भी लिखते रहे हैं आपको नहीं लगा कि आपको लिखना चाहिए पंजाबी में ही मैंने लिखा है, मेरी तीन किताबे हैं घजलों की पंजाबी में गुर्मुकी में चपी हुई है, जलंदर से, एक घजल घजल दरिया, एक घजल घजल सागर, एक घजल घजल एक लहर तो पिर क्या वज़े है कि आप गजल की तीन किताबें आपकी पंजाबी में चपती हैं तो पिर आप गजल के मुखालिफ उसकी वज़े यह है कि पंजाबी में गजल नापैद थी अर्दू में तो घजल है ना आप तो घजल के सब्सक्राइब में जवाब दे रहा हूँ मैं इसी का जवाब दे रहा हूँ कि पंजाबी में घजल को इंट्रिड्यूस करने में हिंदी में घजल को इंट्रिड्यूस करने में पंजाबी में मैंने वही काम किया ये गुरु नानक ने गई थी, उस से बाहर ने निकल पाते थे, पंजाबी पिंगल से बाहर ने निकला थे, उर्दू के अरूज का पता नहीं था, तो हम सब लोगों ने मूँ का जायका बदलने के लिए, ये नहीं कि मैंने जान बुझ कर ये किया, पंजाबी में घजले जो उसे अंग्रेजी में आप एपिफनी कहते हैं, जो बाइबल में जो दर्जा है कि कैसे आप पर एक चीज़ पूरती है जैसे, और वो शेर जो हो जाता है, वो कहा नहीं जाता है, वो हो जाता है, और जब वो शेर हो गया तो एक मिनी पोएं मुक्तसर तरहीं नजम, दो बिस पांच कहानिया अगर अगर खुद पर पांच वहियां एक ही वक्त में उनके नजूर का कैसे इंतिजाम कर सकते हैं, बाकी अबर्दों भी एक शेर जो है, वो आमद है, वो आपको आप पर वारिद हुआ है, बाकी आप जबर्दस्ति खेंच कर लाते हैं? ने ये ये कोई ज़रूरी नहीं है कि एक गजल उसी वक्त में मुकमल हो, तोड़ा सा सत्य पांच ये जानना चाहूँगा, चूंकि आपका इल्म इतना वसी है, आपने दुनिया भर के सफर किये हैं, मैं गजल हग के हवाले से जान बूज कि ये आप से चुके गजल पे इस अखतुरल ईमान ने भी कहा कि गालिब जो है वो गजल का पेहूज है, लेकिन क्या गालिब के बाद शाय पैदा नहीं हुए? अखतुरल ईमान ने जो कहा, उससे पहले जोश मिली अबादी ने कहा, उससे पहले खाली ने कहा, ये सबी लोग इस बात के कायल थे, कि गजल होते होते रवायती बनती जा रही है, उसके बाद गजल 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 कही गई है, एक मिसरी की शक्छल में कुछ मसारे ऐसे हैं, जो आपके जहने में एक मकाले की तरह आजाते हैं, लेकिन शायरी सिर्फ मकाले का नाम नही है, शायरी सिर्फ इस बात के नहीं है, कि अंधे कुए अंधेरे में बहुत दूर की सूजी, पहला मिसरा है, उस जल्फ पे फप्पती दिले शबे दिजूर की सी सूजी, अब हमें मकबूल हो जाए मैं जब बाहर गया पहली बार 1973 में मैं इंगलेंड गया और बिटिश ओपन यूनिवर्स्टी में तीन साल का मेरा स्टे था कंपरिटिव लिटरिचर के बारे में समझने का तो मैंने उस वक्त थोड़ी थोड़ी जबाने सीखी फ्रांसीसी सीखी इटाल आजियन सीखी जर्मन सीखी ग्रीक पुरानी जबान यूनानी रुमाय कदीम की जबान इटली से और ग्रीक जबान थोड़ी थोड़ी पढ़ना सीखी तो मैंने महसूस किया कि अंग्रेजी में तीन और मकबूले आम ऐसी इसनाफे सुखन थी जमर्द भाईजान अगर आप आपने मैट्रिक से बीए तक अंग्रेजी पढ़ी है तो आपको महसूस होगा कि आपने क्रीट्स के ओर्ड़ पढ़े हैं वर्ड़ वर्ड़ के ओर्ड़ पढ़े हैं जो सानेट पढ़े हैं 14 सात्रों का पैट्रियॉर्कन सानेट और शेक्सपीरियन सानेट शेक्सपीर ने आप सारी यूर्प की जबानों में कहीं आपको ओड नजर नहीं आता, कहीं आपको सॉनेट नजर नहीं आता, ऐसी दो तीन और जो लोकल थी, फ्रांसीसी में एक, जर्मन में एक, ये खत्म होगी, उसी वज़े जी थी कि फिलहाल फी जमाना जो आजकल की दुनिया की उनको घजल पूरा नहीं कर सकती है, इस दो वज़ों से, एक तो ये है कि आसान तरीन, ये है इजार सुखन की सिन्फ, और इसमें हर आदमी कहना चाहता है, और वो शायर बनना चाहता है, दस बारा घजले कहने के बाद, उसमें मजामीन वो वैसे ही होते हैं, जो लाखों ब नहीं हूं, मैं रवायती घजल का मखालिफ हूं, उस रवायती घजल का मacağलिफ हूं, जिस से हमारे रसाले भर हुच होते हैं, अगर दस नजमें तो पाचास घजलें, पाचास घजलों में छेसो शेर हैं, और छेस सुख अशार में इसे काम का एक यजेर निकलते हैं. जो खलबा नहीं जमाना चाहिए, उसको वो सारा इलाका नहीं गेरना चाहिए, उसने इस वक्त गेरा हुआ है उर्दु का। लेकिन सत्यपाजी हम तो ये समझते हैं कि हमारी सबसे बड़ी ताकत ही घजल है। अगर आप समयते हैं तो आप गलत समयते हैं। उसकी बज़ेज़ यहा है कि हम global डुनिया में रह रहे हैं, हम सिर्फ हिंन्धुस्तान पाकिस्तान बने रहे हैं. आप देगे कि हिंदुस्तान में हिंदी में घजलाजाजाजां के जारी है भी है. थी कियोंके पहले नहीं ही. लेकिन गजल आज भी हिंदोस्तान और पाकिस्तान और जपर इकबार साकीफ आलोपी जैसा शायर गजल कह रहा हो सदे रहा यह निए दो आद दोस्ते मेरे दोनों का जिक्र किया आपने सदे रहा बनकर दीवार की तरह घजल खड़ी हो गई है आपके और यॉर्प के माबैन आपके और अमेरिका के दर्मेहां इसलिए के घजल जो है अचा जो अमेरिका को चीजे पसंद ना है और हम छोड़ दें नहीं मैंने यह नहीं का मैंने का सारी दुनिया इस वक्त आहिस्ता आहिस्ता इन्हीं जो इंटर्विव कर रहे हैं यह भी ग्लोबल विलेज का एक जि लिट्रेशर है हम क्या हुआ अब मैं आप से एक सवाल पूशता हूं क्या हुआ कि जापान की हाइको तो दुनिया में मकबूल हो गई लेकिन घजल ट्रांसलेट नहीं हो सकी मकबूल नहीं हुई गालब सदी हो गई गालब सदी के दोरान नमालूं 15 या 16 गालब के कलाम के म इसमें इसकदर बदूरियत है उसमें इसकदर लिफाफा बाजी है एक लिफाफे के अंदर 20 चीज़ें डाली हुई है अच्छा आपको मैं यह जाना चाहूँगा आपको एतरास गजल पे आज जो गजल कही जा लिए उस पर है या आप आज जो गजल अच्छा मेरो ने शाहिदी घजल में चीज़ें बहुत सही थी लेकिन वो अपने जिसे हम हिंदी पे कहते हैं चर्म सीमा तक पहुंच गई वही जो वह सेले मुम्तने में वो मीर तक मैंने का मीर तक पहुंच गई और गालिप क्या मलफूफियत जैसे मैंने का लिफावा बाजी लेकिन ठ चे इस्तारे जो मखलूट हैं एक ही शेर में अब कहा कहसे निकालेंगे उनको नक्स जो सरे दिवान शेर है नक्स फर्यादी है किसकी शौफिये यह तहरीर का काज़ी है पैरान हर पैकने तस्वीर का अब नक्स यहां इनसान है फर्यादी है अलला से कर रहा है कि तूने मु पीशे कितना कुछ है कि जो फर्यादी था अगर दर्बार में जाता था नवाब के या बादशाय के तो काघस के कपड़े पहन कर जाता था इसके हाला कि ये एक किसी ने ये तश्रीक की है इस शेयर की फारुपी शमसुरामान फारुपी ने पर इसको रद किया कैसा कही नहीं है कि वो काघस के पपड़े पहन के जाते थे आप मुझसे क्यों कुछ कहलवाना चाते हैं शमसुरामान फारुपी साब बारे पे मुझसे चार बरस चोटे हैं अभी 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 आप हम लोग यही रूपते हैं गजल पे चुके बहुत जादा बहुत जादा बहुत उसकार की और लोगों की उसमें हमारे अजीज दोसंदा फादिली कि इस आशार जो है कि सूरज को चौंच में लिए मुरुए घञा रहा या जफर अक्बाल के शेर है कि बकरी मैमे करती है, कि मा दिया, मुझसे उनकी पुर नहीं है, मेरे रहते हैं, गुफ्तूब यहीं और चली गई और यह जहां चली गई वहां भी जाना जरूरी था हिजरत एक वो हिजरत है जिसका जिकर आपने कथा चार जन्मू की में अपनी इत्दा में किया है जब आपकी उम्र गालिबन सोला साल ले सोला परस कीती जिया फिर बीच में आपकी एजू सब चैसे अलगे सब्सक्री आप कर था जाते हैं चुक्कि आप ने हुघरत का वो दोर देखा का है वो की हुख्या है किसान कर नहीं कर पाते हैं आपने को इसे पिर लिखा भी तुरमने तो आज जो हिजरत हम propulsion करते हैं और वो हिजरत जो आप्ने की हो दर जो है होकुखं करते हैं मेरा जब आप हिंदोस्तान छोड़के जाते हैं तो उस तरह का मैं वो सब चीज़ा मैसूस नहीं होती है मेरा ख्याल है कि इसको मैं दो अशार में जो मेरे दो दोस्तों के हैं एक तो बहुत मशूर है पहली इजरत जो है उसको इस शेर से मैं ममासल कर सकता हूं कि बै बैटके मुझे लुजहाना में हमारी गाड़ी आकर रुक गई जो रिफ्यूजी गाड़ी थी जिसमें रस्ते में मेरे वालिद मारे गए थे और वहीं रुक गए और वहीं ठाहर गए और 15-16 बरस वहीं ठाहरे रहे जब तक कि इस काबिल नहीं हुए 16-26 बरस की उमर तक कि मैं अपनी तारीम जारी रख सकूँ प्रोफेसर नहुंगू पर दूसरी जख जो ऑसको मैं अपनी एक दोस्त के शेर से में मासिछ करता हूं कड़ कि शिकम की आग लिए फिर रही है, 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 शिकम की खाने को मिला, कुटा उसी गुली गली में जाता है, जहां कुछ खाने को मिल जाता है, लेकिन इसमें एक और बात बहुत जरूरी है, कि मैं तीन जबानों में शेर कहता हूं, नजमे लिखता हूं, मुझे अंग्रेजी में अपने आपको थाबित करना था, कि मैं अंग्रेजी और कुछ एडिशन इंग्लेंट से भी छपे हुए है उन पर जो रिव्यूज आए हैं नियू यारकर से रिव्यूज जो हैं उनमें ये बार बार कहा गया है कि ये एक आवाज है जो हमने पहले पहचानी नहीं थी अब हम इसको पहचान रहे हैं तो जाहर है कि मेरे पास मौजूआत जो हैं वो अर्दू में भी वही हैं बार भी वही हैं सिर्फ उनका जो इज़ार है मुखतलिफ जबानों में मुखतलिफ इडियम में है लेकिन वहां भी ये चीज़ नहीं महसूस हुई कि जरूरी नहीं है कि एक आदमी कॉनसेप्ट को जजबे में बदले बगार नजम कहे हमारे हाँ जजबा ही जजबा है कॉनसेप्ट को जजबे में बदला नहीं जाता है लेकिन जब बदला जाता है तो एक नई चीज़ बैदा होती है। मैं अभी आप से जिक्र कर रहा था कि मैंने सुबों यी शायद एक शेर कहा था या कहीं पढ़ाओगा भारार। वो यू था कि एक शेर हो जाता है, एक कलीदी सत्र हो जाती है। आप उसे कुछ भी कह सकते हैं, की सेंटेंस है, उसके पीछे वो सारा मौजूद होता है, सिलसला। यही आठ दिन पहले चलते चलते एक नजम कही जो यहां से शुरू होती है, कि हाजा खिजर जी मैंने कब पुछा था आपसे चश्म हैवा का रस्ता। और बीच में जो छे सत्रें हैं, मुझे याद नहीं हैं, लेकिन उनका मतलब यह निकलता है, कि मैं तो उस लाफ़ानी हयात का चाहने वाला नहीं हूँ, जो आपके पास है। और मैं तो कभी अमरत की तलाश में नहीं रहा। मुझे आपे हयात का रस्ता नहीं चाहिए। मैं तो वो लाफ़ानी हयात चाहता हूँ, जो जहर पी का रस्ता होती है। इसलिए लिल्ला मुझे चश्मे का रस्ता मत बजाए। मुझे सुकरात के बंदी घर का रस्ता दिख लाइए। अब ये आठ सत्रों की नजम है, मैं ऐसे घदर के एक शेर में भी कह सकता था। लेकिन जिस तरी किसे मैंने इसके अंदर छे सत्रें भरी हैं, पहली सत्र और आखरी सत्र। पहली सत्र जैसे मैंने अर्जगा के खाजा खिदर जी, मैंने आपसे, मैंने कब पूछा था आपसे चश्मा-ए-हवां का रस्ता। आखरी सत्र के सुकरात के बंदी घर का रस्ता दिख लाइए। मुझको तो सुकरात के बंदी घर का रस्ता दिख लाइए। अब इसमें एक सत्र वैसी है जैसे गजल का एक शेर वालित हो गया लेकिन ये नजब अलग है उस माला में प्रोई हुई नहीं है जिस माला में गजल का एक शेर माशूक की तारीफ में है दूसरा बिलकुल कसाभी है कि उसमें जिगर और उसके तीर चुबे हुए और रफू का काम है और तीसरा दुनिया की बेस्वाती पर है और चौता दोस्तों के बारे में है कि वो अपने ही दोस्तों से मुलाकात हो गई तीर खा की जब देखा जो कमींगा की तरफ अपने ही दोस्तों से मुलाकात होगी और पांचमा जो शियर है वो खुदा जाने च्छटा खुदा जाने कि इसके बारे में है तो उसमें खजफ और हीरे मोती एक साथ जड़े गए उस माला में उस तस्वीह में आप उसे फेरते जाएं तो कभी तो मोती आता हाथ में कभी आपके हाथ में शिशा आ जाता है कभी आपके हाथ में कुछ और आ जाता है तो भाईजान घजल का ये और मैंने एक अर्ज़ किया था पिर दुबारा में घजल पर आ गए खुदा आ जाने कियो कि क्या वजह है कि जापानी सिंफ हाइकू दुनिया भर में मकबूल हूई गजल मकबूल नहीं हुई क्योंके गजल उन्ट्रांसलेटिबल है। उसे आप रिक्रियेट भी नहीं कर सकते हैं। उसे आप ट्रैस क्रियेट कर सकते हैं, दस लाइनों में एक शेर को। कि यह तो भजल पर दोवारा हम लोग आगए तो अगर ये जिसको आप घजल की खामी बताते हैं इसको हम घजल की ताकर भी समझते हैं नी हुए ना दुनिया रिभ् Igor आए चारी में घजल जैसे शायरी करना मुंकिन ही नहीं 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 है तो जाहर है से मतालिक हैं हमारे दाइबाएं जो जिंदगी है लेकि अख़बार की खबर की तरह भी नहीं इसलिए कि उसमें ये ज़रूरी है कि हिज आए वो हिज जो सिर्फ ये जो आपका एतरास गज़ते है ना ये हमारा तो तमाम असनाफ पे है कुछ कहानिया ऐसी हिंदुस्तान में लिखी जा रही है जिनको हम आज सुबह अख़बार में पढ़ते हैं कि कोई बाकिया हुआ है कोई हाथसा हुआ है तो दूसरे दिन उसी पर एक कहानी हो जाती है तो वो ऐसा ही लगता है कि अख़बार की रिपोर्टिंग हो दूस्ता है फरक सिर्फ ये है कि जमरत भाई सा खाने वाली बात है अपने दर्द से आप कशीद करते हैं अपने लिफ एक हैट तक तो सही है दर्द होता है लेकिन अगर आप उसको जखम के भरने तलग ना खुन ना बढ़ाएंगे क्या अगर हर शेर में मदमून यही है तो फिर आला जाने कहां तक पहुंचे गया हुआ जी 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 घर तो ऐसा नहीं होना चाहिए और जहां और मैंने कहा ना कि आप फानी बदायूनी तक पहुंच जाएं तो हर शेर में यही बात है आप कुछ और शायर उन पर पहुंच जाएं तो उसमें वही जिक्र है जी गर के टुकड़े और फुलां और फुलां एक द